जी हाँ ये केंग खान शाहरुक का ही अनौस्मेंट है शाहरुक का कहना है कि उन्होंने खुद को कर लिया है रिडिस्कवर और अब वो है न्यू इंप्रूव्ड खान और ये मत समझेगा कि ये सिर्फ शाहरुक का दावा है क्योंकि शाहरुक ने इस इवेंट पर अपने न्यूली इंप्रूव्ड वर्जिन को साविद भी किया है और क्या इंप्रूव्मेंट हुई है शाहरुक खान में ये उनकी दोस्त जूवी से सुनिये यहां शाहरुक की दोस्ट जू ही सब्राइस थी कि किंखान ने खुद को इतना कैसे बदल लिया और कैसे आ गए शाहरुक इस इवेंट पर टाइम से पहले क्योंकि एक वक्ता जब शाहरुक को अकसर लेट आने पर मीडिया का गुस्सा जेलना पड़ता था और कई बार तो शाहरुक ने अपनी इस गलती के लिए माफी भी मांगी है तो जूही का सब्प्राइज होना तो लाजमी था चाहरुक की मारे तो अब वो हो गए है इंप्रूव और अब पंच्वालिटी की मामले में शाहरुक अपनी दोस जूही को भी टककर देने लगे है कैर ये तो बस न्यू इंप्रूव शाहरुक की एक क्वालिटी थी जड़ा ठहरिये क्यूंकि अभी तो न्यू इंप्रूव शाहरुक का एक और रास खुलना बाकी है और वो ये कि शाहरुक अब कॉंट्रूवर्सी से को सो दूर रहना चाहते है और इसलिए अपने पुराने दोस्तों से माफी मांग कर अपना साथ ना चोडने की रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं शाहरुक देखा आपने न्यू इंप्रूव शाहरुक का ये अंदाज शाहरुक यहां publicly misbehave करने की बात कहेकर indirectly अपने और शरीश कुंदर के बीच हुई लडाई का जिक्र कर रहे थे और साथ ही ये इशारा भी कर रहे थे कि all is well between him and his old friend फारानाओ और यही इशारा शाहरुक ने दे दिया अपनी दोस्त जूही को भी जिनसे पिछले दिनों उनकी अन्मन ही खबरें भी आई थी लेकिन शाहरुक इस सवाल को भी बखू भी हैंडल कर गए और अपने जवाब से जूही को इंप्रेस भी कर दिया यहानी देखा जाए तो यह निव इंप्रूवड खान है और बाच अप स्प्री एस वेल कर इसके अलावा कौकता नाया लोगो लॉंच करने आई शाहरो कि यहां दिखे बिलकुल नए और एनर्जेटिक अंदाज में और अपने फ़नी वान लाइनर से भी केंखान ने सब को खूब एंटर्टेन किया और तो और शाहरुप में ये भी करने के लिए वो अपनी शूटिंग तक रिशेडियूल करवा देंगे और इस बार वो आई पील की ट्रोफी ले ही जाएंगे बेंगे बेंगे